बारे में जन सामान्य को जानना ही चाहिए और इससे उन्हें अपने पारिवारिक जितने भी मेंबर्स हैं उनके स्वास्थ्य की रक्षा हो जाएगी और हमारे वैद्यगणों को भी जानना चाहिए क्योंकि आयुर्वेद बिना नाड़ी ज्ञान के अधूरा है।
जी। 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 जी।
प्रत्येक रोग अनेकों कारणों से होता है। एक ही रोग के अनेकों कारण होते हैं और हर कारण का अलग अलग इलाज और दवाएँ होती हैं।
जी। जी।
और कारण का जो पता लगता है वो नाड़ी से लगता है, लक्षणों से लगता है या मरीज़ के बातचीत करने से, उसके हाव भाव उसके देखभाल से, उसके बल आवल देख करके ही सही कारण का पता लगता है।
जी। जी। जी।
जब तक चाहे आयुर्वेद का हो, चाहे एलोपैथी का हो, एलोपैथी की खैर दूसरी प्रोसेस है, लेकिन आयुर्वेद में तो ये निश्चित है कि कारण का ही इलाज होता है, रोग नहीं, कारण का इलाज होता है।
जी।
एलोपैथी में परिणाम का इलाज होता है।
जी।
तो जब कारण का इलाज होना है और कारण कोई जान नहीं रहा है तो इलाज सार्थक नहीं होगा।
जी।
इसीलिए अक्सर हमारे कुछ वैद्य गणबंधु जो नाड़ी परीक्षा नहीं जानते हैं, वो समुचित उपचार नहीं कर पाते हैं।
जी।
तुक्काबंदी होती है वो। फिर भी जन सामान्य के लिए मोटी मोटी बातें मैं आपको बताऊंगा जो हर आदमी इसको देख सकता है, वो मैं आपको अच्छी तरह से एक प्रैक्टिकल के रूप में आपको समझाऊंगा।
जी।
संचालन होता है। तो इसी बात को लेकर के उन्होंने वात पित्त कफ का निर्धारण किया।
जी।
पित्त जो है वो सूर्य का द्योतक है।
जी।
पित्त शरीर में जो काम पित्त का है वो ब्रह्मांड में सूर्य का है, और जो काम वायु का है प्रकृति में वो वात का है शरीर में, और जो जल का है वो कफ से प्रदर्शित किया जाता है।
सूर्य का। जी। जी। जी।
तो जैसे ये तीनों वहाँ डिसबैलेंस होकर के जीवन को नष्ट कर सकती हैं, अस्वस्थ कर सकती हैं, उसी तरह से ये शरीर में वात पित्त कफ व्यवधान पैदा कर सकते हैं और स्वस्थ रख सकते हैं।
जी।
ये धातुएं हैं, इन्हें धातुएं भी कहते हैं, इन्हें मल भी कहते हैं।
जी।
जब ये बिगड़ जाती हैं तो इनको मल कहा जाता है वात पित्त कफ को, और जब ये <clears throat> इनसे लाभदायक स्थिति में होती है तो इन्हें धातु।
जानेंगे।
तो मैं आपको ही ये प्रयोग करके दिखाता हूँ।
तो जी जी हाँ जी हाँ।
देखिए, ये अंगूठा, इसके नीचे ये हड्डी अस्थि है ये, इससे एक एक अंगुल भर और नीचे जाइए और जा कर के ये जो साक्षिणी नाड़ी है, साक्षिणी धमनी है, जो इस बीच के जो ये नर्व है मोटी, इसके साथ में जो नाड़ी धमनी है, इस पर तीन उंगली रखिए।
जी। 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 अच्छा। जी। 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 तीन।
हाँ, और इसको
मतलब दोनों दोनों अंगूठा और बगल वाली उंगली हटा करके तीन बीच वाली उंगली रखना है।
हाँ रखिए।
जी।
ये जो पहली उंगली है, तर्जनी कहते हैं इसे, ये <clears throat> वात
जी।
हाँ वात को प्रदर्शित करती है और ये बीच वाली पित्त को प्रदर्शित करती है और ये लास्ट वाली जो है कफ को प्रदर्शित करती है।
अच्छा।
तो इस पर जो हलचल होगी इस उंगली पर, उससे आपको वात संबंधित रोगों की जानकारी होगी।
जी। हलचल से अभिप्राय तेज तेज चलेगी।
उसकी गति, उसका वॉल्यूम, ये सब चीज़ इसमें सम्मिलित है।
जी। स्वामी जी जी।
दिया है ये ये अस्थि।
जी।
इसके बाद में ये फिर इनकी चालों से पता लगता है।
अच्छा।
चाल होती है, कोई सर्प की सी चाल है, कोई चिड़िया जैसी चाल है, कोई मेढक की सी चाल है।
अच्छा।
तो जो सर्प की सी चाल है वो वायु की है, जो इससे पता लगती है।
जी। अच्छा।
जो मेढक की तरह चलती है वो पित्त की है, कूद कूद के चलती है।
मतलब उछल उछल कूद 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 के। जी।
और जो जैसे चलती है धीरे धीरे बड़ी मस्ती से कदम पर कदम आगे बढ़ाती हुई वर्ड्स की तरह कबूतर है जैसे, तो वो कफ की नाड़ी होती है।
हम्म। अच्छा।
ये उत्तरोत्तर इनमें अलग अलग इनके व्यवहार देखे जाते हैं।
जी।
तो इससे पता लग जाता है कि इसमें जो है तीनों का अलग अलग।
कितने देर तक दबाते हैं इसको स्वामी जी?
हाँ पहले इसको पकड़िए आप, थोड़ा हल्का सा दबाइए, देखिए कहाँ धड़कन हो रही है, तो वहाँ आप उंगली ले जाइए, ले जाके इसे पहले दबाइए थोड़ा, दबा के फिर थोड़ा हल्का करिए यूँ, ताकि उसकी जो है आपको गति प्रतीत होने लगेगी।
हम्म। जी। हम्म। जी जी। मालूम। जी।
प्रतीत होने के बाद अब इसको आप देखिए, ये वात पित्त कफ, इसके भी आप पांच भाग करिए, इस उंगली के पांच भाग करिए।
जी। जी।
इसमें प्राण, आपान, उदान, व्यान और समान।
अच्छा।
तो अब ये देखना होता है कि मान लीजिए उंगली, ये उंगली समझिए आप, अब इस उंगली के पांच भाग हमने किए, तो पहला जो पार्ट है अग्रभाग में पांच भाग कर लीजिए।
जी। जी। मतलब ये अग्र भाग में ही पांच भाग करना है। जी।
तो पहला जो भाग है इसका, हाँ, वो वायु के प्राण वायु का स्थान है।
क ख ग घ। जी। जी।
उससे प्राण वायु का अब हम अगर इस, इसकी हम एक्टिविटीज देखेंगे तो इससे हमें क्या पता लगेगा कि प्राण कहाँ कहाँ विशेष स्थान है प्राण का।
जी।
तो प्राण का स्थान जो है हृदय में है, सिर में है, छाती में है, वैसे तो पूरे शरीर में प्राण है, लेकिन इनके मुख्य स्थान यहाँ है।
जी। जी।
तो अगर ये डिफेक्टिव हो रहा है, यहाँ कुछ इसमें गलत हरकतें हो रही हैं, तो इसका मतलब इन स्थानों में आपके कोई परेशानी है।
जी।
जैसे आपके थूकने में, छींकने में और आपका डकार लेने में, श्वास लेने में, निश्वास लेने में, अन्न का जो बाह्याभ्यंतर गमन में कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप समझ जाइए कि इनका प्राण विकृत हुआ है और ये कारण प्राण का विकृत होना है इन रोगों में। तो आप वा, वात के प्राण भाग पर आप औषधि का आयोजन करें।
इसी तरह से दूसरा है उदान वायु। उदान वायु यहाँ कंठ में होती है। तो कंठ के जितने रोग होंगे अगर आपने ये देखा और आपको महसूस हुआ गड़बड़ है तो आप कह सकते हैं कंठ में साहब आपके परेशानी है।
जी।
तो कंठ में परेशानी आपको पता लग गई। इससे क्या होगा? वाणी की विकृति।
जी।
आपके शब्द पूरे स्फुटित नहीं होंगे। तो इस तरह के जो होगा उससे हमें उदान की समस्या का पता लग जाएगा।
जी।
तीसरा है बयान वायु। बयान वायु पूरे शरीर में होती है। जैसे पूरे शरीर में दर्द हो रहा है।
जी।
पूरे शरीर में कहीं आपको दिक्कत है तो ये बयान वायु बताएगी कि आपको ये परेशानी है।
जी। जी।
अब इसके लिए वायु शामक औषधियों का आयोजन आप करेंगे तो पूरे शरीर में जो है आपका वो शांत हो जाएगा।
जी। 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 जी।
इसी तरह से फिर समान वायु।
जी।
जिन लोगों की जठराग्नि प्रदीप्त नहीं होती है ये नाभि क्षेत्र में इस समान वायु का स्थान है। इससे भोजन के पचने में भी परेशानी आती है तो ये समान वायु बताती है कि इसको ये इस तरह से परेशानी और इसकी समान वायु विकृत हुई है। और बाद में आती है अपान वायु। अपान वायु नाभि से नीचे के स्थानों में उसका स्थान है और वो श्रोणी में, कट भाग में और मल विसर्जन के मार्गों में वो उपलब्ध होती है। इसमें होने वाली सब बीमारियों को ये उदान वायु बताती है। जब इसे हम देख लेते हैं तो हम बता सकते हैं कि फला जगह पे आपको परेशानी है।
जी।
तो ये वायु के अस्सी प्रकार के रोग होते हैं।
जी।
और इनमें ज़्यादातर असाध्य हैं। तो इस उंगली से आप उनका पूरी तरह से ब्यौरा समझ सकते हैं और उसके हिसाब से कारण को जान सकते हैं। इसी तरह से दूसरी उंगली जो पित्त को बताती है ये भी पांच हैं, जिसमें एक तो है <clears throat> पाचक पित्त, दूसरा है रंजक पित्त, और तीसरा है साधक पित्त, और चौथा है आलोचक पित्त, और पांचवा है भ्राजक पित्त। ये बहुत महत्वपूर्ण है। लिवर जो आपका है ये पित्त का सेंटर है, यानी एक तरह की फैक्ट्री है जो पूरे शरीर का संचालन करती है।
जी।
तो हम पहले लेते हैं आपका पाचक पित्त। अगर आपका पाचन ठीक नहीं चल रहा है, आपको एसिडिटी हो रही है या मंदाग्नि हो रही है, आपका खाना नहीं पच रहा है, गैस बन रही है, तो आप समझिए आपका पाचक पित्त खराब है।
जी।
ये भी बताऊंगा मैं।
जी।
पाचक पित्त में जो हरड़ है ये पेट की माँ की तरह काम करती है।
जी। अच्छा।
हरड़ का सेवन करिए, छोटी हरड़ का और उस उसे थोड़ा से घी में भूनिए और उसका चूर्ण बनाकर रखिए और एक चम्मच रात को सोते हुए गर्म पानी से लीजिए, आपका पेट साफ होगा।
जी। उसको भून के कि कैसे? गुरुजी।
गाय से थनों से दूध निकल रहा है गरम गरम दूध तुरंत तत्काल लिया हुआ दूध आप पी जाइए तो वो बहुत ही लाभदायक है एक तरह का रसायन है और अनेकों रोगों को ठीक करने में अकेला दूध ही सक्षम है।
जी।
उसको शायद जीवन में दवा नहीं खानी पड़ेगी अगर वो इस काम को कर लेता है तो।
जी। जी।
बशर्ते देसी गाय हो।
जी।
जी। बताएगा तो बाएँ का भी दाएँ का दोनों का बताएगा।
जी।
लेकिन पुरुषों का दाहिना और महिलाओं का बायां देखा जाता है तो इसका रीजन ये है कि जो नाभि क्षेत्र है यहाँ नाभियों का गुच्छा होता है जो कच्छप की शकल में होता है कछुआ कहते हैं ना कछुआ उसकी शकल में होता है।
रीजन? जी। जी। कछुआ जी हाँ। जी।
तो पुरुषों में उसका मुँह ऊपर को होता है स्त्रियों में नीचे को मुँह होता है।
जी।
तो उसके समानांतर दाढ़ी दे, नाड़ी देखने का विधान है।
जी।
तो जब ऊपर को है तो दाहिना हाथ आएगा और नीचे को है तो बाएँ हाथ से नाड़ी देखी जाती है।
जी। जी।
हालाँकि दोनों से भी परखा जाता है।
जी।
जब विशेष विधान के लिए दोनों को देखा लेकिन सामान्य रूप से स्त्रियों का बाएँ और पुरुषों का दाहिने हाथ देखना चाहिए।
जी।
तो ये पित्त पर मैं बात कर रहा तो उससे हारमोनियम तो गाना नहीं निकाल लेगा, उसमें अभ्यास करना पड़ेगा।
जी।
तो अभ्यास जितना अभ्यास होगा उतना ही नाड़ी के बारे में जानकारी होगी, लेकिन सीखना तो फिर भी पड़ेगा।
बड़े
आप सभी से निवेदन ये करता हूँ कि मेरा नंबर है चौरानवे बारह पचास पचास तिरपन, nine four one two five zero five zero five three.
जी। जी। जी।
लेकिन ये निवेदन है कि ग्यारह से चार के बीच में अगर फ़ोन करेंगे तो मुझे आसानी होगी।
जी। जी।
अब देता हूँ, बिना नाड़ी देखे कारण का किसी रोग का कारण पता नहीं लगता और बिना कारण के आयुर्वेद में निवारण नहीं होता रोग का।
जी। जी। निवारण नहीं होता।
और अगर कोई देता है, कोई वैद्य क्यों न हो, कोई कितना बड़ा वैद्य क्यों न हो, अगर बिना नाड़ी देखे बिना परीक्षा किए वो अगर दवा देता है तो तुक्काबंदी है।
जी।
ये आपको यहाँ नाड़ी दिखाने आना होगा।
जी।
और जो बहुत मजबूर हैं, गरीब हैं, नहीं आ सकते हैं, बहुत दूर से हैं, उन्हें मैं परामर्श दे सकता हूँ।
जी। जी।
लेकिन इस बात को अवश्य ध्यान रखें कि वो तुक्काबंदी ही होगी।
जी।
अगर असली आपको अपना उपचार कराना है तो विधिवत आप नाड़ी की परीक्षा करा के ही औषधि का आयोजन करें।
जी। जी। और नहीं फिर नहीं।
युक्त आहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्न बोधस्य योगो भवति दुखः।
जी।
युक्त युक्त भोजन करें, युक्त को युक्त आहार विहार करें, युक्त युक्त जागें सोएं, तो फिर आ, ये रोग आएँगे ही नहीं।
जी। जी। जी।
तो इस पर संयम बढ़ते। यस हाँ, तो यही है।